peshawari dum pukht जो पूरी दुनिया में मशहूर है, लेकिन आज हम आपको बनाना सिखाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त सा Arabic Dum Pukht। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाह मोहम्मद रफ़ी और आप देख रहे हैं food secret recipe YouTube channel. तो आज हमारे किचन में बना है बहुत ही ज़बरदस्त सा Arabic Dum Pukht। आज आपके साथ रेसिपी शेयर करेंगे बहुत ज़बरदस्त सी Arabic Dum Pukht की। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें। तो आगे फिर देखते हैं आज की बहुत ज़बरदस्त सी Arabic Dum Pukht की रेसिपी। तो आइए अल्लाह पाक के नाम से आज की बहुत ही ज़बरदस्त सी Arabic Dum Pukht की रेसिपी शुरू करते हैं। बनाना इसको बहुत ही आसान है और बहुत ही मज़े का बनता है। तो देखिए, Arabic Dum Pukht बनाने के लिए दस्ती का गोश्त ले लिया मैंने दो किलो। इसको मैंने अच्छी तरह धो लिया था। धोने के बाद मैंने छन्नी में रख दिया था ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल निकल जाए। इसके अंदर शामिल कर देंगे दो टेबलस्पून भर के लेमन जूस, एक टेबलस्पून शामिल कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून शामिल करेंगे हल्दी और इसके अंदर डेढ़ टेबलस्पून शामिल करेंगे नमक और इसके अंदर शामिल करेंगे एक टेबलस्पून भर के कुटी हुई मिर्चें। ये थोड़ा सा स्पाइसी dum pukht बनेगा। एक गट्ठी लहसुन की शामिल कर देते हैं साबुत और अदरक शामिल कर देते हैं तीन टेबलस्पून। मैंने कद्दूकश की हुई अदरक ली है। आधा कप शामिल कर देंगे दही। दही शामिल करने के बाद इसके अंदर शामिल कर देंगे दो टेबलस्पून भर के बारबेक्यू पेस्ट। ईज़िली आपको सुपरमार्केट से मिल जाता है कुवैत सिटी में। अगर आप पाकिस्तान में हैं या किसी और कंट्री में हैं तो ये पेस्ट आपको नहीं मिलता, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। इसके अंदर आप दो टेबलस्पून बारबेक्यू मसाला भी शामिल कर सकते हैं शान वालों का। अगर ना भी करना चाहे तो रेसिपी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बहुत ज़बरदस्त था, फिर भी आपका dum pukht बनेगा। तो दो टेबलस्पून मैंने ये मसाला शामिल कर दिया। अब आपने हाथ पर ग्लव्स डालना है और अच्छी तरह गोश्त को अच्छी तरह मिक्स करना है। देखिए, इसको अच्छी तरह आपने मसाज देनी है, अच्छी तरह सारी चीज़ों को आपने मिक्स करना है। बहुत ही ज़बरदस्त सा न्यू स्टाइल जो dum pukht बनता है, ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा। तो देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया। अब इसको रख देते हैं दूसरी तरफ। तो देखिए, Arabic Dum Pukht बनाने के लिए एक मैंने प्रेशर कुकर लिया है। इसके अंदर शामिल कर देंगे गुर्दे की चर्बी आधा किलो। ये गुर्दे की चर्बी है। जब आप कसाई को जाके बोलेंगे कि मुझे गुर्दे की चर्बी चाहिए तो इजीली आपको दे देगा। अगर नहीं देता तो थोड़े से पैसे आप दीजिएगा, आपको इजीली मिल जाएगी। इसको मैंने अच्छी तरह धो लिया था और इसको भी मैंने क्यूब्स में काट लिया है। इस dum pukht के अंदर कोई ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ना पानी का इस्तेमाल करेंगे। इसी चर्बी के ऊपर हमारा गोश्त पकेगा, इससे बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। अब आपने प्रेशर कुकर के नीचे सारी चर्बी को इस तरह फैला देना है और गोश्त इसके ऊपर शामिल कर देना है जिसको हमने मसाला लगा के रखा हुआ था। बहुत ही ज़बरदस्त सा ये dum pukht बनता है और बहुत ही मज़ेदार सा इसका फ्लेवर आएगा। आपको ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा। इसी तरह की मज़ीद रेसिपी देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और साथ में नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि मिल सके आपको मेरी हर आने वाली video सबसे पहले देखने के लिए। और video अगर आपको अच्छी लगे तो video के नीचे लाइक ज़रूर करें।
तो देखिए चर्बी के ऊपर सारा गोश्त मैंने फैला दिया है। अब छोटे साइज़ के मैंने चार टमाटर लिए, इनको अच्छी तरह धो लिया था, इसके ऊपर लगा देंगे गोश्त के। और एक बड़े साइज़ का मैंने आलू लिया था, इसका छिलका निकाल लिया, अच्छी तरह धो लिया, इसको तीन टुकड़ों में काट लिया है। और चार मैंने छोटे साइज़ के प्याज लिए थे, इनका भी छिलका निकाल लिया और अच्छी तरह धो लिया था। और तीन मैंने हरी मिर्च लिया, मोटी वाली, ये तेज़ नहीं होती। इसके अंदर शामिल कर देंगे साबुत, चार अदद तेज़ पत्ते शामिल करेंगे, दालचीनी की स्टिक शामिल करेंगे और तीन बड़ी इलायची शामिल करेंगे और दो बादियान के फूल शामिल करेंगे और थोड़े से लौंग और काली मिर्च शामिल करेंगे और एक टीस्पून ज़ीरा शामिल करेंगे और इसको करेंगे बंद। इस तरह आपने इसको बंद कर देना है और आपने इसको अच्छी तरह सील करके बंद करके, जैसे हम प्रेशर लगाते हैं इस तरह आपने इसको बंद कर देना है। इस तरह प्रेशर कुकर को बंद करने के बाद इसके ऊपर आपने लगा देनी है सीटी और सीटी लगाने के बाद आपने इसको चूल्हे के ऊपर रखना है हाई फ्लेम के ऊपर पाँच मिनट के लिए। जब आपको सीटी की आवाज़ आनी शुरू हो तो फिर आपने स्लो फ्लेम कर देनी है पूरे दो घंटे के लिए। बिल्कुल भी आपने प्रेशर कुकर की सीटी को बजने नहीं देना और ना सीटी को निकालना है। स्लो फ्लेम के ऊपर आपने दो घंटे के लिए इसको छोड़ देना है पकने के लिए। तो देखिए दो घंटे हो गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए बिल्कुल सीटी बजी नहीं है, इसके ऊपर ही मैंने रखी हुई है और मैंने स्लो फ्लेम के ऊपर इसको दो घंटे के लिए छोड़ दिया था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी ही प्यारी खुशबू आ रही है हमारे किचन से। तो देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा Arabic Dum Pukht बन के तैयार हो गया। यकीन माने पूरे हमारे घर में इसकी खुशबू फैल गई है। ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा, बनाना इसको बहुत ही आसान है। और देखिए कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक आई है। कोई इसके अंदर पानी और ऑयल का हमने इस्तेमाल नहीं किया। कितना ज़बरदस्त हमारा गोश्त भी गला हुआ लग रहा है और हमारा मसाला भी कितना ज़बरदस्त तैयार हो गया है। Arabic Dum Pukht को डिश आउट करने से पहले आपने एक छोटा सा काम करना है कि आपने टमाटर के छिलकों को निकाल देना है, आलू और टमाटर और प्याज को निकाल के आपने लहदा रख लेना है। उसके बाद आपने गोश्त को डिश आउट करना है, फिर उसके ऊपर आपने आलू और टमाटर और प्याज को रख देना है। बहुत ही ज़बरदस्त इससे लुक आती है। तो देखिए मैंने इसको डिश आउट कर दिया है। देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा Arabic Dum Pukht बन के तैयार हो गया बगैर ऑयल और बगैर पानी के। ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको जो मेरी रेसिपी अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है food secrets recipe, और साथ में नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि मिल सके आपको मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें, इसकी वजह से मेरी हौसला अफजाई होती है। और मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी।